नमस्कार, Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड एवं अदर्स फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। Mutual Fund में ऐसे पैसे मत लगाना, नहीं तो आपका नुकसान ही होगा, फायदा होने के कोई भी चांसेस नहीं है। आज हम इस पे चर्चा करेंगे। वारेन बफेट ने कहा है कि एक बार गया हुआ पैसा फिर मिल जाएगा, पर गया हुआ समय कभी वापस नहीं मिलेगा। यदि अगर किसी व्यक्ति के पास से पैसा चला गया है तो वो दोबारा उस पैसे को इकट्ठा कर सकता है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति का टाइम चला गया तो वो टाइम दोबारा उसके पास नहीं आएगा। अगर किसी की उम्र आज के समय में 20 साल है, वो 25 साल बाद जाए कि चाहे कि हम 20 साल की एज में फिर पहुंच जाएं तो नहीं पहुंच सकता है, ऐसा संभव नहीं है। लेकिन अगर किसी के पास 20 साल में जो है 1 लाख रुपए है और उसके पास चले गए तो अपने 30 साल या 35 साल की एज में भी उतना पैसा इकट्ठा कर सकते हैं। इसका तात्पर्य ये है। Mutual Fund में ऐसे पैसे मत लगाना। ऐसे का मतलब कैसे? हर एक व्यक्ति के दिमाग में बात आएगी, ऐसे का मतलब कैसे, क्या हम Mutual Fund में पैसा ही न लगावें? देखिए, Mutual Fund का कॉन्सेप्ट ही बिल्कुल अलग होता है। जो नॉर्मल सेविंग करते हैं लोग और Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं, दोनों में बहुत अंतर होता है। इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि हमेशा आप अपने पैसे को कभी ना कभी किसी ना किसी गोल से रिलेट करके ही लगाएंगे। अगर जो व्यक्ति बिना किसी प्लानिंग के तहत अपना पैसा निवेश करते हैं तो उनका ज़्यादातर नुकसान ही होता है। हाँ, देखने में उनको ये लगेगा कि हमने 5 साल पहले पैसा या 10 महीने पहले पैसा अपना जो है 1 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया था इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम में, और 1 लाख रुपए की मुझे बारह हज़ार, एक लाख बीस हज़ार रुपये वैल्यू मिल गई, लेकिन इसमें क्या नुकसान हुआ इस पे भी हम बात करेंगे। देखने में तो लग रहा कि हाँ बारह परसेंट के बीस परसेंट का फायदा हुआ, लेकिन तब भी इनका लॉस हुआ। और अगर मार्केट मान लीजिए बेरिश मोड में चली गई, यानी 1 लाख रुपए की वैल्यू नब्बे हज़ार बची, तब भी लोग, तभी लोग समझते हैं कि हाँ हमारे पैसे में नुकसान हुआ है। लेकिन इन दोनों विषयों को हम थोड़ा डिटेल से चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो आप अपना गोल डिसाइड करिए, अपना लक्ष्य निर्धारित करिए, कितने लक्ष्य समय के लिए आपको पैसा निवेश करना है। उसी के अनुसार फिर अगर आप सक्षम हैं तो अपने फंड सेलेक्ट करिएगा। अगर मान लीजिए किसी का जो है 15 साल, 20 साल, 25 साल का गोल है तो उसके लिए अलग कैटेगरीज के फंड्स होंगे।
किसी का गोल जो है मान लीजिए साल, डेढ़ साल, दो साल का ही है, तो उसके लिए अलग कैटेगरीज के फंड्स होंगे। ये कैटेगरीज आपके वित्तीय सलाहकार आपको बड़ी आसानी से बता देंगे, क्योंकि हम लोग ओपन फोरम पे किसी भी फंड्स का फंड्स को एडवाइस नहीं करते, ना ही किसी एमएफडी को करना ही है। इसलिए इसके लिए आपका वित्तीय सलाहकार सबसे उपयुक्त है। हाँ, हम लोग भी वित्तीय सलाहकार की कैटेगरी में आते हैं। अगर जिसको चाहिए होगा ऐसी एडवाइस तो हमारी टीम से बात कर लें, आपको जरूर सलाह मिलेगी। या हमारे पास निवेश करते हैं तो उसके लिए आपको किसी प्रकार का कोई पेमेंट भी नहीं करना होगा, सिर्फ आपका जो इन्वेस्टमेंट होगा वही आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा और ये संबंधित कंसर्न को ही पैसा जाएगा, हमारे नाम से एक भी पैसा आपका मेरे पास नहीं आएगा। अगर किसी व्यक्ति ने मान लीजिए 20 साल के लिए निवेश किया है तो उसको लॉन्ग टर्म जो फंड्स हैं उनको लेना होगा। इसके लिए लार्ज कैप भी हो सकते हैं, स्मॉल कैप भी हो सकते हैं, हाइब्रिड फंड्स भी हो सकते हैं, मिड कैप भी हो सकते हैं, लार्ज एंड मिड कैप भी होते हैं। और जिसको शॉर्ट टर्म के लिए करना है उसके पास जो है लो ड्यूरेशन फंड हो गए, अल्ट्रा शॉर्ट टर्म फंड हो गए, इस तरह के कई फंड्स होते हैं। जिसको मान लीजिए सप्ताह दो सप्ताह के लिए भी करना है वो भी कर सकते हैं, उनके लिए ओवरनाइट फंड्स हो जाते हैं, इसमें निवेश कर सकते हैं। मिस्टर ए हैं, इन्होंने 1 लाख रुपए निवेश किया था और तेरह ग्यारह महीने बाद देखा इनके पैसे की वैल्यू एक लाख दस हजार रुपये हो गई, एक लाख दस हजार रुपये हो गई। या बारह महीने नहीं पूरे हुए, इन्होंने जाकर के एक लाख दस हजार रुपये पूरे के पूरे निकाल लिया कि हमारे पास दस परसेंट की ग्रोथ आ रही, लेकिन एक्चुअल ग्रोथ इनकी दस परसेंट नहीं है। गेन इनका कितना हुआ, दस लाख रुपए। आप कितने समय में पैसा निकाल रहे हैं, ग्यारह महीने, यानी बारह महीने पूरे नहीं हुए, तीन सौ पैंसठ दिन पूरे नहीं हुए। इवन then अगर तीन सौ तिरसठ दिन के पहले ही निकाल लें तब भी आपके ऊपर ये कॉन्सेप्ट लागू होगा। पहली चीज़ तो आपको एक परसेंट एग्जिट लोड देना पड़ेगा। एक लाख दस हजार का एक परसेंट ग्यारह सौ रुपये, एक हजार एक सौ रुपये आपका exit load mutual fund company सबसे पहले काट लेगी। तो आपका गेन कितना हुआ, आठ हजार नौ सौ रुपये। आठ हजार नौ सौ रुपये पे आपको पंद्रह परसेंट शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन भी देना पड़ेगा। तो टोटल मिलाकर के आपके पास सात सवा सात हजार रुपये बचेंगे और इन्फ्लेशन भी आपकी लगभग सात परसेंट के आसपास है। तो इस तरह से देखेंगे तो आपने अपने पैसे में नुकसान ही कर लिया, आपके पैसे में ग्रोथ नहीं हुई। इस तरह से जब अपने पैसे को कभी भी निवेश ना करें, सबसे पहले अपने लक्ष्य को निर्धारित कर लें, उसके बाद ही निवेश करें, तब आपको पैसे में ग्रोथ अच्छी से अच्छी मिलेगी। क्योंकि यहाँ पे निवेश करने के लिए दो चीज़ें आवश्यक हैं। पहली चीज़ तो हमारे फंड्स में कब एग्जिट लोड नहीं लगेगा या उस पर टैक्स इंप्लीमेंट इंप्लीमेंट किस तरह से होगा। अगर ये दो चीज़ों का कॉन्सेप्ट इसकी समझ में आ गया तो उसका निवेश जो है हमेशा अच्छा रिटर्न देगा।
इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।